तो ये देखो प्यारे बच्चों, ये भी एक 2023 में आया हुआ क्वेश्चन है। यहाँ पे what is the equivalent focal length of the combination of lenses assume all layers are thin, मतलब सभी लेयर्स थीन है, इसका अजम्पशन करना है। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे तो म्यू 1.5 है, दोनों साइड 1.5 है, लेकिन यहाँ कर्वेचर अलग अलग है, ठीक है। यहाँ पर देखोगे इधर सीधा ग्लास, लेकिन यहाँ पे कर्व है, ठीक है, और यहाँ इसका ये वाला कर्व है, ठीक है। तो अगर मैं इनको स्प्लिट अलग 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 करके देखूंगा तो ये एक्चुअली कॉम्बिनेशन ऑफ तीन लेंस का आएगा। अगर मैं इसको अलग यहाँ से करूँगा तो यहाँ से अलग करने के बाद ये कि जो है प्लेनो कॉनकेव आएगा, एक ऐसा वाला लेंस आएगा, प्लस इसके बीच में कॉन्वेक्स लेंस आएगा, सबका रेडियस ऑफ कर्वेचर सेम है जो भी कर्व पार्ट है, प्लस यहाँ से ये वाला लेंस, आ, ये एक इधर से एक और आएगा ये वाला, ठीक है ना, प्लेनो, इसका नाम है plano, plano concave lens, plano concave lens आएगा, ठीक है ना, ये वाला। तो अब इसका फोकल लेंथ मान लेते हैं एफ वन है, इसका मान लेते हैं एफ टू है, इसका मान लेते हैं एफ थ्री है। तो इस पूरे का जो फोकल लेंथ होगा, पूरे के कॉम्बिनेशन का focal length one upon F one plus one upon F two plus one upon F three, इन सब में वैल्यू अगर मैं रख दूंगा तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब अपना हम लोगों का टारगेट है इस दोनों, इन तीनों लेंस का फोकल लेंथ कैलकुलेट करना, और मैं इसमें ला के रख दूंगा। अगर मैं इन तीनों लेंस का फोकल लेंथ कैलकुलेट करूंगा और मैं ला के रख दूंगा तो ये क्वेश्चन हो जाएगा। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे तो सबसे पहले एक काम करते हैं, lens formula one upon F one use करते हैं। ये है म्यू माइनस वन और one upon R one minus one upon R two, ये वाला फार्मूला मैं यूज करता हूँ। मैं इधर से रे डाल रहा हूँ तो जैसे ही मैं इधर से रे डालूँगा तो जिस सरफेस पे पड़ती है वो रेडियस आर वन है और वो इन्फिनिटी है, और ये radius of curvature, radius of curvature दिया हुआ है, आर वन आर टू सब ट्वेंटी दिया हुआ, ये आर आर टू है जो कि प्लस ट्वेंटी बनेगा सेंटीमीटर, क्योंकि अगर इधर से रे डाल रहे हो तो आपको साइन कन्वेंशन आ रहा होगा कि रे की डायरेक्शन में जो साइन है वो पॉजिटिव लेते हैं, तो इसका फोकल लेंथ इधर पड़ेगा। तो one upon F one is equal to mu जो है वो वन पॉइंट सिक्स माइनस वन और one upon R one infinity गया और माइनस साइन और वन अपॉन आर टू यहाँ से प्लस ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स और माइनस यहाँ से zero point six minus one upon यहाँ से ट्वेंटी दिखेगा। तो अगर तुम इसको सॉल्व करोगे यहाँ से तो दिस इज इक्वल टू माइनस जी माइनस यहाँ से आ, इसको सॉल्व कर लो, टेन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, तो टेन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो तो माइनस ये थ्री अपान हंड्रेड आ जाएगा। तो एफ वन की जो वन अपान एफ वन की जो वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री अपान हंड्रेड, ये आ गया अपना फर्स्ट लेंस का focal length. सिमिलरली जो बीच में लेंस बना है इसका जो रेडियस, तो इस पर फर्स्ट ये वाला ये जो है वन अपान एफ टू की जो वैल्यू आ जाएगी one point six, one point six में माइनस कर दो कितना वन पॉइंट सिक्स माइनस वन और वन अपान आर वन, तो आर वन इसका इस साइड पड़ेगा, ये आर वन है इसका, this is the R one, और ये इसका आर टू है, तो जो आर टू है वो निगेटिव होगा, आर टू जो है वो निगेटिव होगा रेडियस ऑफ कर्वेचर क्योंकि रे के अपोजिट पड़ेगा, और आर वन जो है वो पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो आ यहाँ से जो आर वन है वो प्लस ट्वेंटी और यहाँ से minus minus one upon twenty, ठीक है। तो यह आ जाएगा पॉइंट सिक्स और मल्टीप्लाइड बाई टू अपान यहाँ से ट्वेंटी, तो यहाँ से टू कट गया और टेन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है ना, टेन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिए तो यहाँ से आ जाएगा अपना हंड्रेड, ठीक है ना। तो ये यहाँ से मल्टीप्लाई दिए, पॉइंट इसको काट दिए, तो वन अपान जो एफ टू की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से, आ, एक मिनट, इसका आ, कितना था वन पॉइंट फाइव था, सॉरी बच्चों ये वन पॉइंट फाइव था, सिक्स नहीं था, यहाँ से लिटिल बिट मिस्टेक हो गया। तो यहाँ से वन पॉइंट ये फाइव था, वन पॉइंट फाइव था तो ये फाइव बनेगा, फाइव बनेगा तो फाइव हंड्रेड, फाइव अपॉन हंड्रेड, तो वन अपान जो एफ टू की वैल्यू आ जाएगी वो वन बाई ट्वेंटी आ जाएगी यहाँ से। और इसी तरह से जो तीसरा वाला लेंस है, ये जो लेंस है this is the plano convex lens, और लाइट रे अगर इधर से आ रही है तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर ये वाला है जो कि निगेटिव होगा और वो है माइनस ट्वेंटी, तो इसका one upon focal length F three is equal to one point six minus one और यहाँ से माइनस वन अपान ट्वेंटी और माइनस वन अपान इन्फिनिटी, ये जो है वो इन्फिनिटी को जाएगा, ठीक है ना, ये रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो इसका भी वन अपान एफ थ्री की जो वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री अपान हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से ये सारी वैल्यू सॉल्व कर लिए। अब जब हमने निकाल लिया तो पूरे कॉम्बिनेशन के लिए अगर मैं लगाता हूँ, पूरे कॉम्बिनेशन पे फार्मूला अप्लाई कर देता हूँ, तो one upon focal length F is equal to minus three upon hundred यहाँ से, और प्लस यहाँ से वन बाई ट्वेंटी और minus three upon hundred, minus three minus six upon hundred यहाँ से, और plus one upon twenty, six upon hundred minus three upon fifty और प्लस वन अपान ट्वेंटी यहाँ से, तो वन बाई टेन यहाँ से कॉमन ले लो तो माइनस थ्री बाई फाइव और यहाँ से टू आ जाएगा। तो यहाँ से जब सॉल्व करोगे तो वन बाई टेन और यहाँ से माइनस थ्री और प्लस यहाँ से टेन अपान यहाँ से फाइव आ जाएगा। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से सिक्स हाँ टू से काट दिए तो थ्री आ गया ना ये, तो three by fifty plus one by twenty, तो वन बाई टेन यहाँ से कॉमन ले लिए, तो वन बाई टेन यहाँ से कॉमन ले लिए तो ये आ जाएगा थ्री बाई फाइव का माइनस और ये वन बाई टेन यहाँ से कॉमन, तो यहाँ से वन बाई टू बचेगा ना, तो वन बाई टू बचेगा, तो ये पूरा जब सॉल्व कर लोगे यहाँ से तो ये आ जाएगा माइनस वन अपान हंड्रेड का, तो जो फोकल लेंथ आ जाएगा वो माइनस हंड्रेड आ जाएगा, जो कि अपना सेंटीमीटर में था, तो माइनस वन अपान हंड्रेड का मतलब ये है कि डी ऑप्शन सही है। थोड़ा सा लेंदी था, कैलकुलेटिव था, ठीक है।